हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? और हम लोगों का Physics का ये जो सीरीज चल रहा है जिसमें हम लोग Optics पढ़ रहे हैं, तो उस Optics series में आज हम लोग का लेक्चर नंबर 3 है। और आज हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है magnification. तो प्रीवियस सीरीज में हम लोगों ने क्या पढ़ा, प्रीवियस सीरीज में हम लोगों ने पढ़ा था रिफ्लेक्शन कैसे होता है और रिफ्लेक्शन किससे होता है। तो हम लोगों ने प्लेन मिरर पढ़ा, spherical मिरर पढ़ा, फिर हम लोगों ने मिरर formula का Derivation करा। जो मिरर formula का Derivation है वो बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोग के एसएक के एग्जाम के लिए, ठीक है। वो फ्रिक्वेंटली पूछा गया है आपसे एग्जाम में। तो जैसे कि और सीरीज चल रही है, जैसे केमिस्ट्री की सीरीज चल रही है या Physics की भी और सीरीज चल रही है, तो आप लोग इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि हम लोगों को भी लगे कि जो मेहनत कर रहे हैं कुछ वैल्यू उसका मिल रहा है। और जहाँ भी जो भी टॉपिक का आपको बनवाना है, जो भी टॉपिक में आपको डाउट है, उसको कमेंट जरूर करिए ताकि हम लोग को पता चले कि आपकी रिक्वायरमेंट क्या है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का टॉपिक जो है magnification है। और magnification कौन सा magnification, तो ये क्या, इसको क्या बोला जाता है, लीनियर और लेटरल magnification बोला जाता है। लीनियर और लेटरल magnification क्यों बोला जाता है, क्योंकि यहाँ पे दो टाइप्स के magnification होते हैं, बाद में आप पढ़ोगे। तो एक होता है एंगुलर magnification, बट फिलहाल के लिए हमारे सिलेबस में भी क्या है, लीनियर magnification. क्या होता है magnification, देखो तो magnification को यहाँ पे हम लोग किससे डिनोट करते हैं, magnification को हम लोग डिनोट करते हैं, magnification जो डिनोट होता है हमारा वो होता है स्मॉल एम। और ये स्मॉल एम है क्या, तो देखो ये स्मॉल एम है क्या, तो magnification का formula क्या है, height of image, height of image divided by height of object. क्या है, height of image divided by height of object. मतलब क्या, मतलब ये है कि magnification किस बात को बताता है। तो देखो magnification का formula क्या है, हाइट ऑफ image किससे डिवाइड हो रहा है, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट से। तो एक्चुअल में जो image बन रही है मिरर से, उसका साइज क्या होगा, वो image होगी कैसी, तो उस चीज को बताता है magnification. तो यहां से न्यूमेरिकल बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपको एग्जाम में पूछा जाता है। क्लियर है सबको? तो magnification देख के हम ये बता सकते हैं कि जो image होगी वो रियल होगी या वर्चुअल होगी या कौन से मिरर से बन रही होगी, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है। तो एक formula तो क्या हो गया, height of image divided by height of object. और यहाँ पे हाइट जो है, image की हाइट को एच डैश मान लिया, ऑब्जेक्ट की हाइट को क्या मान लिया हमने, एच मान लिया, ठीक है। अगर हाइट दे रखा है तो इससे निकालेंगे, अदरवाइज हम magnification का एक और formula यूज करेंगे। क्या यूज करेंगे, minus V by U. Minus V क्या था बोलो सब लोग, माइनस वी, वी क्या था, इमेज डिस्टेंस, और यू क्या था? ऑब्जेक्ट डिस्टेंस। तो अगर हमको इमेज डिस्टेंस पता हो और या हमको ऑब्जेक्ट डिस्टेंस पता हो तो भी हम इस फॉर्मूले से क्या निकाल सकते हैं? Magnification निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे दो चीजें पता चल गई, हम क्या लिख सकते हैं? Magnification को क्या बोल सकते हैं? एच डैश बाय एच, या हम बोल सकते हैं माइनस वी बाय यू. ये फॉर्मूले को हम यूज करके यहाँ पे क्या निकालेंगे? न्यूमेरिकल निकालेंगे। तो ये फॉर्मूला आपको रटा होना चाहिए, ठीक है, याद होना चाहिए। और यहाँ पे एक बात ध्यान रखनी है आपको, क्या कि जो हाइट है, नोट डाल के सब लोग इसको नोट कर लीजिएगा, height must be taken, must be taken with sign, with sign, with sign का मतलब क्या? पॉजिटिव हाइट लेना है और नेगेटिव हाइट। अब ये पॉजिटिव हाइट और नेगेटिव हाइट तो होता नहीं, बट ध्यान रखो क्या, मान लो ये मिरर है, मान लो ये क्या है, मिरर है, ये प्रिंसिपल एक्सेस हो गया। तो प्रिंसिपल एक्सेस के अगर ऊपर हाइट मेजर कर रहे हो तो कैसे लेते हैं? पॉजिटिव। प्रिंसिपल एक्सेस के नीचे हाइट मेजर कर रहे हैं तो कैसा लेते हैं? नेगेटिव। तो वही बात बता रहा है कि अगर हाइट प्रिंसिपल एक्सेस के ऊपर है तो कैसा लेना है? पॉजिटिव हाइट लेनी है, और प्रिंसिपल एक्सेस के नीचे लेना है अगर ऑब्जेक्ट तो क्या लेना है आपको? नेगेटिव हाइट लेना है या इमेज है। तो ध्यान रखना ये सारी चीजें हैं बस Magnification में। तो इसको आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आगे चलते हैं इसके आगे। चलिए नेक्स्ट देखिए क्या, अब कुछ बातें और Magnification. देखो अगर Magnification की वैल्यू कैसे आ रही है? नेगेटिव, ये इंपॉर्टेंट है ध्यान रखो। अगर Magnification कैसा आ रहा है? नेगेटिव आ रहा है, इसका मतलब जो इमेज होगी, जो इमेज होगी वो कैसी बनेगी? रियल। और रियल इमेज हमेशा कैसी होती है? इन्वर्टेड। तो ध्यान रखो आप इससे ही समझ जाना किसी कोई भी मिरर हो, अगर Magnification नेगेटिव आ रहा है आपका क्वेश्चन में तो 100% जो इमेज होगी वो कैसी होगी? रियल। और रियल इमेज हमेशा कैसी बनती है? इन्वर्टेड बनती है। दूसरी बात, अगर Magnification की वैल्यू कैसी आ रही है? पॉजिटिव। अगर क्वेश्चन में Magnification कैसा आ रहा है आपका? पॉजिटिव, तो जो इमेज फॉर्म होगी वो जो इमेज होगी कैसी होगी? Virtual and erect. Virtual image कैसी होती है आपकी? इरेक्ट, या इसी को बोलते हैं अपराइट। क्या बोला जाता है? अपराइट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अपराइट। बात समझे? तो ये फिक्स है। देखो यहां से मैं शॉर्ट ट्रिक बता रहा हूं, अगर Magnification की वैल्यू नेगेटिव है दैट मींस 100% इमेज कैसे बन रही है? रियल और इन्वर्टेड। अगर Magnification की वैल्यू पॉजिटिव है तो इसका मतलब इमेज कैसी बनेगी? हमेशा वर्चुअल और इरेक्ट बनेगी या अपराइट बनेगी। क्लियर है? अच्छा एक बात और देखो, अगर magnification की वैल्यू प्लस माइनस वन, अब यहाँ पे माइनस और प्लस से मतलब नहीं है, या हम ऐसे बोल सकते हैं मोड magnification वन, चाहे प्लस में हो चाहे माइनस में, अगर वन से बड़ा है, अगर वन से बड़ा है magnification, वन से बड़ा आ रहा है, चाहे माइनस का हो चाहे प्लस का हो, इसका मतलब क्या है, इमेज जो है वो कैसी होगी, इनलार्ज होगी। कैसी होगी, इनलार्ज। जैसे मैंने बोल दिया magnification कितना है, माइनस टू है। अब ये माइनस टू का मतलब आपको क्या समझना है, माइनस टू क्या बता रहा है, माइनस टू ये बता रहा है कि जो इमेज है वो टू टाइम्स बड़ी है, क्योंकि magnification क्या है, magnification क्या बताता है, आपके साइज को बताता है। तो अगर magnification टू आ रहा है, इसका मतलब ऑब्जेक्ट से बड़ा है इमेज, कितना बड़ा है, टू टाइम्स बड़ा है, ठीक है। अच्छा दूसरी बात, अगर magnification आपका लेस देन आ रहा है प्लस माइनस वन से, तो इमेज क्या होगा, इमेज क्या होगा, स्मॉल होगा। क्या होगा, स्मॉल या डिमिनिसाइज्ड बोलते हैं। और अगर magnification क्या आ रहा है, वन आ रहा है, चाहे तो प्लस का वन चाहे माइनस का वन, इसका मतलब इमेज और ऑब्जेक्ट का साइज क्या होगा आपका, सेम होगा। क्लियर है बात, तो याद रखना। अच्छा एक example के तौर पे मैं आपको समझा रहा हूं, देखो सब लोग, जैसे देखो अगर magnification कहीं पे लिखा हुआ है माइनस वन बाय थ्री, इसको आप कैसे समझोगे, देखो माइनस वन बाई थ्री कैसे समझोगे, तो देखो magnification पहली बात तो सिंबल देखना है, सिंबल क्या है यहाँ पे, माइनस। ये नेगेटिव साइन क्या शो कर रहा है कि इमेज कैसी बनेगी, मैंने बोला अगर magnification नेगेटिव है तो इमेज कैसा है, रियल एंड इन्वर्टेड। पहली बात तो ये समझ में आ गई हमको, इमेज कैसी होगी, रियल और इन्वर्टेड होगी। दूसरी बात इसकी वैल्यू देखो, अब प्लस माइनस से मतलब नहीं है, प्लस माइनस क्या बताता है, जस्ट इमेज कैसी बनेगी, रियल या वर्चुअल। तो नेगेटिव देख के पता चल गया कि इमेज कैसी है, रियल, और रियल इमेज हमेशा कैसी बनती है, इन्वर्टेड। अब वैल्यू को देखो, वैल्यू कितना है इसका, वैल्यू है वन बाई थ्री। इसका मतलब क्या, देखो वन बाई थ्री मतलब क्या है, वन से छोटा है, कितना छोटा है, थ्री टाइम्स छोटा है। टाइम्स देखना है इसमें, वैल्यू को डिवाइड करके नहीं देखना, टाइम्स देखना है। वन बाई टू, टू टाइम्स छोटा है, वन बाई फोर, फोर टाइम छोटा है। क्लियर है सबको? तो वन बाई थ्री, वन बाई थ्री मतलब जो इमेज बन रही है वो ऑब्जेक्ट से क्या है, वन बाई थ्री छोटी है ना वन से, तो इसका मतलब इमेज क्या है, छोटा है। कितना है इमेज, क्या लिखोगे, image three times smaller than object. जो इमेज बनेगी वो थ्री टाइम्स स्मॉलर होगी किससे, ऑब्जेक्ट से। क्लियर है सबको? ऐसे ही magnification अगर क्या लिखा होता, देखो magnification अगर लिखा होता माइनस टू या प्लस टू, इसका मतलब क्या समझ जाते हैं आप क्वेश्चन में कि इमेज कैसी बन रही है। प्लस होने का मतलब इमेज कैसी बनेगी, वर्चुअल बनेगी। टू होने का मतलब वन से बड़ा है, कितना आ रहा है टू, तो इमेज कैसी होगी, टू टाइम्स बड़ी होगी, इनलार्ज होगी। टू टाइम्स क्या होगी, इनलार्ज होगी। क्लियर सबको? तो देखो इतना जानना जरूरी है क्योंकि इतना जानोगे तब जाके न्यूमेरिकल हम सॉल्व कर पाएंगे। तो सभी लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, आगे कुछ न्यूमेरिकल करते हैं इसके। चलिए आगे चले, चलिए देखिए क्वेश्चन आ गया हमारा। क्या बोल रहा है क्वेश्चन, देखो पढ़ो क्वेश्चन को। बोल रहा है find the position, size and characteristics of an image. जो इमेज बनेगी उसका पोजीशन बताओ, साइज बताओ और कैरेक्टरिस्टिक्स बताओ। Formed by a concave mirror. कौन सा मिरर यूज कर रहे हैं, कॉन्केव। देखो ये भी इंपॉर्टेंट है, concave mirror of focal length. कितना फोकल लेंथ है, 10 centimetre. When an object 2 centimetre long, object का साइज क्या दे रखा है, 2 centimetre, is kept in front of it. मतलब कॉन्केव मिरर के सामने ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, कितने साइज का, 2 सेंटीमीटर लॉन्ग, और उस मिरर की फोकल लेंथ कितनी है, 10 सेंटीमीटर। को न्यूमेरिकल को समझना है कि क्या बोलना चाहता है। At a distance of, object कहाँ रखा हुआ है, फर्स्ट दे रखा है 15 सेंटीमीटर और सेकंड क्या दे रखा है आपको, 5 सेंटीमीटर। तो एक क्वेश्चन में मैंने दो क्वेश्चन दे दिया। एक बार ऑब्जेक्ट कहाँ रखना है, 15 सेंटीमीटर पे देखना है कहाँ इमेज बनेगी, और एक बार ऑब्जेक्ट को कहाँ रखना है, 5 सेंटीमीटर पे। तो एक क्वेश्चन मैं करा रहा हूं, एक क्वेश्चन आप लोग खुद से करिएगा। चलिए तो सबसे पहले हम देखो गिवन दैट देखते हैं कि गिवन दैट क्या क्या है, ये इंपॉर्टेंट है। गिवन दैट, गिवन दैट क्या क्या दे रखा है क्वेश्चन में हमको। तो क्वेश्चन में क्या क्या दे रखा है, सबसे पहले देखो मिरर कौन सा यूज हो रहा है, ये भी लिख सकते हैं मिरर यूज्ड, क्योंकि ये हेल्प करता है। मिरर कौन सा है, कॉन्केव है, ठीक है। फोकल लेंथ कितना है इसका, फोकल लेंथ कितना दे रखा है, 10 सेंटीमीटर, और ऑब्जेक्ट डिस्टेंस यू ये कितना दे रखा है आपको, फर्स्ट एक बार 15 सेंटीमीटर लेना है, एक बार 5। पहले हम 15 लेके सॉल्व करते हैं। फर्स्ट कितना है, 15 सेंटीमीटर। तो देखो ये हमको दे रखा है। अब इसके बाद दिमाग लगाओ कि हमको पूछा क्या है, पोजीशन। पोजीशन मतलब क्या पूछा है हमसे, वी पूछा है। वी की वैल्यू निकालनी है, कैसे निकालेंगे, साइज, साइज कहां से पता चलता है, magnification से। तो ऐसे करना है क्वेश्चन। तो देखो चलो स्टार्ट करते हैं, नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। फिर से देखो magnification क्या क्या दे रखा है, गिवन दैट क्या क्या है। तो देखो इस पेज पे लिख लेते हैं हम लोग गिवन दैट क्या क्या क्वेश्चन में हमको गिवन है। तो पहली बात फोकल लेंथ दे रखा है, कितना दे रखा है, 10 सेंटीमीटर, और ऑब्जेक्ट डिस्टेंस दे रखा था, दो लेना है। पहले हम 15 सेंटीमीटर देख लेते हैं। मिरर कौन सा यूज हो रहा है, कौन सा मिरर है, कॉनकेव है, ठीक है। तो concave मिरर के लिए हमको पता है फोकल लेंथ क्या होता है, नेगेटिव। ऑब्जेक्ट डिस्टेंस भी क्या होता है, नेगेटिव। हमको क्या निकालना है यहाँ पे, इमेज। ये तो मैंने पहले ही बताया आपको, concave मिरर होगा तो कॉनकेव के लिए सब कुछ क्या होता है, नेगेटिव। एक केस छोड़ के बताया आपको, कॉनकेव है इसलिए फोकल लेंथ क्या ले लिया, नेगेटिव। इमेज डिस्टेंस क्या ले ली, ये तो हमेशा सबके लिए क्या होता है, नेगेटिव। We निकालना है तो वी कहाँ से निकलेगा, तो मिरर फॉर्मूला से निकलेगा। मिरर फॉर्मूला क्या होता है, देखो सब लोग, मिरर फॉर्मूला क्या है, मिरर फॉर्मूला क्या होता है, तो मिरर फॉर्मूला है one by F equal to one by V plus one by U. ये है होता है हमारा मिरर फॉर्मूला। यहाँ पे देखो ऐसे क्वेश्चन में एफ पता है, यू पता है, वी निकालना है। कभी ऐसा में वी निकालना हो तो इसी फॉर्मूले को और डिराइव करके हम एक नया फॉर्मूला बना सकते हैं जो हमारे काम आएगा, v इक्वल टू, डायरेक्ट अगर v निकालना हो किसी क्वेश्चन में तो देखो आपको इजी कर देता हूं, v इक्वल टू क्या लिखेंगे, U F divided by U minus F, direct ये यूज कर सकते हो। इसी को डिराइव करेंगे और तो आगे क्या आएगा, v equal to U F divided by U minus F. U क्या है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, रख दो वैल्यू, u object distance कितना है, माइनस फिफ्टीन, सिंबल के साथ रखना है, ठीक है भाई, सिंबल के साथ लेना है हमको, कितना लेना है, माइनस फिफ्टीन। एफ कितना है, फोकल लेंथ कितना दे रखा है क्वेश्चन में, माइनस टेन, ठीक है, डिवाइडेड बाय यू, यू कितना है हमारा, बोलो फिर से, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कितना है, minus fifteen, minus focal length कितना है, फिर से देखो माइनस टेन, सब कुछ वैल्यू आ गई। इससे इजी निकलेगा, नेगेटिव प्लस माइनस प्लस का दिक्कत नहीं होगा। तो ये देखो माइनस माइनस इंटू होके प्लस हो जाएगा, फिफ्टीन इंटू टेन कितना आ जाएगा, वन फिफ्टी। नीचे देखो ये माइनस ये माइनस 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 प्लस, तो प्लस टेन माइनस फिफ्टीन तो कितना बचेगा, माइनस फाइव। तो कैंसिल करें अगर तो माइनस आ जाएगा, प्लस माइनस को डिवाइड करेंगे माइनस फाइव से करेंगे फाइव थ्री जा फिफ्टीन, कितना आ जाएगा, माइनस थर्टी सेंटीमीटर। कितना आएगा, माइनस थर्टी सेंटीमीटर। मतलब जो इमेज बनेगी आपकी वो कहां पे बनेगी, माइनस थर्टी सेंटीमीटर। अगर मैं इसको समझाऊं तो देखो माइनस होने का मतलब क्या है, concave मिरर ये हो गया, ये मान लो फोकल लेंथ हो गया टेन सेंटीमीटर पे, यहाँ पे ऑब्जेक्ट रखा हुआ है फिफ्टीन पे, ये ऑब्जेक्ट रखा है, इमेज भी कहाँ बनेगी, इधर बनेगी, इसी साइड जिस साइड मिरर है। कितनी दूरी बनेगी, थर्टी सेंटीमीटर। और कैसी बनेगी, नेगेटिव होने का मतलब क्या है, कैसी बनेगी इमेज, नेगेटिव होने का मतलब क्या है, या तो magnification से ही पता कर सकते हैं, और नेगेटिव magnification है दैट मींस कैसी इमेज बनेगी, real and inverted, real and inverted, ठीक है। ये तो हो गया हमारा फर्स्ट जो पूछा था क्वेश्चन में। क्या पूछा था हमसे, देखो हमसे पूछा था पोजीशन, पोजीशन बता दी, इमेज की पोजीशन हमारी कहां बनेगी, इमेज की पोजीशन, इमेज की पोजीशन हमारी बनेगी माइनस थर्टी सेंटीमीटर, ये पोजीशन आ गया। अब आ गया साइज, कैरेक्टरिस्टिक्स बता दिया कैसा इमेज बनेगा, रियल, और रियल इमेज कैसा होता है, इन्वर्टेड। ये कैसे पता चला रियल, क्योंकि magnification कैसा आएगा इसका। देखो पहली बात तो magnification निकाल सकते हैं, और एक बात बोल सकता हूं <clears throat> देखो मिरर के लिए ये नोट डाल के लिख सकते हो, इफ या फॉर mirrors, ध्यान रखना, for mirrors, for mirrors if U and V, object distance और image distance have same sign, अगर दोनों का साइन सेम है, दोनों का साइन क्या है same, then image form, then image form कैसा होगा, रियल। कैसा होगा, रियल। और अगर साइन सेम नहीं होगा तो कैसा होगा, वर्चुअल। यहां से भी देखो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कितना था, माइनस फिफ्टीन, इमेज भी कितना आ रहा है, माइनस थर्टी। अगर या तो दोनों नेगेटिव हो या दोनों कैसे हो, पॉजिटिव, यू और वी का साइन या तो दोनों नेगेटिव हो या दोनों क्या हो, पॉजिटिव, तो इमेज कैसी बनेगी हमारी, रियल। और एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव है तो इमेज कैसी बनेगी, वर्चुअल बनेगी। तो अगर magnification नहीं भी निकाला तो भी आप पता कर सकते हैं यहाँ से। क्लियर है सबको? तो नोट करिए इसको, आगे चलते हैं। क्या पूछा था हमसे, हमसे पूछा था साइज। तो साइज कहां से आएगा, देखो magnification से आएगा। यहां से भी आप बता सकते थे लास्ट में magnification क्या है, माइनस एच बाय एच। यहाँ पे हाइट दे रखा था, ऑब्जेक्ट का हाइट क्वेश्चन में गिवन है। देखो क्या है क्वेश्चन में गिवन, ऑब्जेक्ट का हाइट क्या है, टू सेंटीमीटर लॉन्ग, मतलब ऑब्जेक्ट का हाइट दे रखा है, ठीक है। तो यहाँ से देखो इमेज का हाइट निकालना पड़ेगा, इमेज का हाइट, ऑब्जेक्ट हाइट मतलब एच, एच कितना है, टू सेंटीमीटर दे रखा है। तो इमेज हाइट निकालनी है, तो पहले अगर ये, ये पता हो, ये एच डैश निकालना है, ये पता है, तो magnification कहाँ से आ जाएगा, देखो minus V by U, magnification निकालो, माइनस वी कितना आया हमारा क्वेश्चन में, अभी आया था याद है सबको, माइनस थर्टी, यू कितना था माइनस फिफ्टीन, तो माइनस माइनस कैंसिल, फिफ्टीन से कैंसिल करेंगे कितना आ जाएगा माइनस टू, कितना आ जाएगा माइनस टू। देखो magnification कितना आ रहा है माइनस टू। अब मैंने बोला था माइनस होने का मतलब magnification क्या है, इमेज कैसी बनेगी, रियल। अच्छा हाइट निकाल लो अब, तो देखो magnification कितना होता है एच डैश बाय एच, ठीक है। यहाँ पे देखो magnification की वैल्यू कितनी आई, minus two equal to H dash, H कितना है हमारा टू सेंटीमीटर, तो एच डैश कितना आ जाएगा minus four centimetre. Minus four का मतलब क्या है कि ऑब्जेक्ट जो इमेज बन रहा है ऑब्जेक्ट का वो कहां बन रहा है, प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे बन रहा है। क्लियर सबको? तो हाइट कितना आ गया H dash, minus four centimetre आ गया, ठीक है। अच्छा अब नेचर बता सकते हो, नेचर जो लास्ट में पूछा है, अब यहाँ पे सब कुछ क्लियर हो गया। देखो नेचर बता सकते हो, क्या बता सकते हो, इमेज कैसा होगा, रियल, एंड रियल इमेज कैसा होगा, इन्वर्टेड होगा। दूसरी बात, Magnification कैसा आया, देखो माइनस टू आया। माइनस टू होने का मतलब मैंने क्या बोला था, वैल्यू वन से बड़ी आ रही है, कितनी आ रही है, टू आ रही है। इसका मतलब इमेज जो फॉर्म होगा, image two time bigger than object, object से कितना बड़ा होगा, टू टाइम्स बड़ा होगा। क्लियर है सबको? तो ऐसे हम किसी भी क्वेश्चन को यहाँ पे कर सकते हैं। और ध्यान रखो ये क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए एक क्वेश्चन और करते हैं, इसको आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखो बोल रहा है एक concave मिरर, कैसा मिरर है, concave मिरर है, हैज रेडियस ऑफ कर्वेचर। अब यहाँ पे फोकल लेंथ नहीं दिया, रेडियस ऑफ कर्वेचर दे रखा है, कितना दे रखा है, 24 centimetre. How far object is place, object को कहाँ रखा जाए if we get an image, कि जो इमेज है, अब यहाँ पे भी तीन क्वेश्चन मैंने दिए हैं, आप मैं एक कराऊँगा, बाकी आप दो करके कमेंट बॉक्स में इसका आंसर शेयर करिए। फर्स्ट क्वेश्चन करेंगे इसको कि इमेज कैसी बन रही है, virtual and 3 times of the size of the object, कि ऑब्जेक्ट को कहाँ रखा जाए। तो इसमें देखो अब गिवन दैट क्या है, ध्यान से देखो, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। गिवन दैट क्या है, देखो गिवन दैट क्या है, पहली बात तो मिरर कौन सा यूज हो रहा है, मिरर यूज्ड, मिरर कौन सा यूज हो रहा है आपका, कॉन्केव। कौन सा मिरर है, कॉन्केव है, कुछ कुछ हेल्प होगा यहाँ से। दूसरा रेडियस ऑफ कर्वेचर दे रखा है आर, रेडियस ऑफ कर्वेचर कितना दे रखा है आपको, 24 सेंटीमीटर। तो रेडियस ऑफ कर्वेचर से हम क्या निकाल सकते हैं, फोकल लेंथ निकाल सकते हैं, क्योंकि फोकल लेंथ क्या होता है, रेडियस ऑफ कर्वेचर का कितना होता है, हाफ, तो कितना हो जाएगा, 12 सेंटीमीटर हो जाएगा। इतना क्लियर है सबको? अच्छा, अब क्या बोला है कि ऑब्जेक्ट को कहाँ रखा जाए, मतलब आपको पूछा क्या है, यू पूछा है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस पूछा है। कब, जब इमेज कैसे बने, वर्चुअल बने, फर्स्ट क्वेश्चन कर रहे हैं, वर्चुअल बने and 3 times of the size of object, object से कितना बने, 3 टाइम्स बने। इसका मतलब magnification आपको दे रखा है, वर्चुअल होने का मतलब magnification कैसा, पॉजिटिव, और 3 टाइम्स होने का मतलब कितना बड़ा है, 3, कितना है, 3। ऑब्जेक्ट से कितना बड़ा है, 3 टाइम्स, तो magnification कितना हो गया, प्लस 3 हो गया। कितना हो गया, प्लस 3। सेकंड वाला मैं बता देता हूं, आप लोग खुद से करिएगा। जैसे देखो बोला है रियल, रियल होने का मतलब magnification कैसा होगा, negative, and 3 times the size of object, तो माइनस 3 होगा। नेक्स्ट वाले में देखो तो बोला क्या है, real and 1 by 3 times, तो रियल होने का मतलब नेगेटिव होगा और magnification कितना होगा, माइनस वन बाय थ्री होगा। तो ये दो क्वेश्चन आप खुद से करिएगा, ये वाला मैं कराता हूं। चलिए नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। देखो स्क्रीनशॉट ले लो उसका और खुद से एक बार जरूर सॉल्व करना है इसको। देखो क्या बोला है, <clears throat> मिरर कैसा यूज हो रहा है, मिरर यूज्ड, कौन सा मिरर है, कॉन्केव है। Magnification पता चल गया हमको कितना आ रहा है, प्लस थ्री, प्लस थ्री क्यों लिया सबको पता चल गया, क्लियर है, क्योंकि इमेज कैसा बन रहा है, वर्चुअल, और 3 टाइम्स साइज ऑफ ऑब्जेक्ट, तो प्लस थ्री हो गया। हमको क्या है, फोकल लेंथ पता चल गया क्योंकि रेडियस ऑफ कर्वेचर का हाफ होता है, कितना हो गया, कितना हो गया, 12 सेंटीमीटर, 12 सेंटीमीटर। क्या निकालना है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस निकालना है, ठीक है, क्या निकालना है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस। तो यहाँ पे देखो क्या क्या कर सकते हैं हम लोग, 12 सेंटीमीटर दे रखा है और ये क्या होगा, नेगेटिव होगा। नेगेटिव क्यों होगा, क्योंकि कैसा मिरर है, कॉन्केव, ठीक है। कॉन्वेक्स होता है तो क्या होता है, पॉजिटिव होता है, ये तो हम जानते हैं, ठीक है। अब देखो आगे क्या है, यू निकालना है, कहाँ से निकलेगा, वही मिरर फॉर्मूला से, और कुछ फॉर्मूला ही नहीं है। तो देखो मिरर फॉर्मूला यूज करेंगे। मिरर फॉर्मूला क्या बताता है, one by F equal to कितना होता है, one by V plus one by U. अब यहाँ पे एक दिक्कत है, क्या दिक्कत है, एफ पता है, यू निकालना है, वी नहीं पता। तो वी नहीं पता तो कहाँ से, magnification से रिलेशन निकाल सकते हैं। क्या निकाल सकते हैं, देखो अच्छे से देखो सब लोग, रिलेशन क्या है magnification का, magnification कितना है, प्लस थ्री, और हम जानते हैं magnification होता है कितना है, माइनस वी बाई यू। तो यहाँ से वी कितना आ जाएगा, माइनस थ्री यू आ जाएगा। ये एक रिलेशन मिल गया, मतलब v को हम क्या लिख सकते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, माइनस थ्री यू। तो अप्लाई करो यहाँ पे क्वेश्चन फॉर्मूले में, तो one by F, one by F equal to one by V plus one by U. F की वैल्यू लगाओ, एफ की वैल्यू कितनी है, माइनस वन बाई ट्वेल्व हो गई। वी की वैल्यू कितनी है, माइनस, देखो एफ की वैल्यू कितनी हो गई, one by minus twelve, V कितना है हमारा, minus three U plus U तो निकालना ही है तो वन बाई यू लिख दिया, ठीक है। एलसीएम ले लो, देखो तो थ्री यू एलसीएम ले लो, थ्री यू, तो थ्री यू से थ्री यू कैंसिल होगा कितना आ जाएगा, माइनस वन, यू से यू कैंसिल होगा कितना आ जाएगा, प्लस थ्री, कितना बचेगा, one by minus twelve, one by minus one by twelve equal to minus one plus three, कितना बचेगा, टू बाय थ्री यू, कितना बचेगा, two by three three U है, ध्यान रखो, ठीक है। तो आंसर क्या आ जाएगा, देखो क्रॉस मल्टीप्लाई वगैरह कर दो, इधर आ जाएगा थ्री यू, इधर देखो ये इधर जाएगा माइनस का इधर जाएगा तो कितना हो जाएगा, minus twenty four, two into twelve हो जाएगा ना, minus twelve into two direct लिख दिया था मैंने, यू इक्वल टू कितना, minus twelve into two divided by three, three से काटूंगा तो कितनी बार होगा, फोर बार, तो यू की वैल्यू कितनी आ जाएगी, minus four into two, minus eight centimetre, कितना आ जाएगा, माइनस एट सेंटीमीटर। मतलब ऑब्जेक्ट कहाँ रखा होगा, माइनस एट सेंटीमीटर पे। क्लियर है सबको?
ये ऐसे करेंगे क्वेश्चन कि magnification पता हो तो भी हम क्या निकाल सकते हैं, v और u की वैल्यू निकाल सकते हैं। चलो इस क्वेश्चन में u पूछा था, हो सकता है इसी क्वेश्चन में हमको क्या पूछ लेता, v पूछ लेता। तो v को कैसे निकालते, v का रिलेशन आया था कितना था, माइनस थ्री यू, तो यहाँ से देखो माइनस थ्री तो थ्री है, u की वैल्यू कितनी है माइनस एट, तो कितना आ जाएगा v की value minus minus plus eight three जा कितना हो जाएगा ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर। तो कैसा बन जाएगा ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर। अब देखो यहाँ से एक बात भी पता चल गई, u कैसा है देखो नेगेटिव और v कैसा है पॉजिटिव। मैंने क्या बोला था, u और v की वैल्यू अगर साइन अलग अलग है तो इमेज कैसी बनती है वर्चुअल, और वही बन रहा था। इमेज कैसी बन रही थी यहाँ पे देखो, तो हर चीज आपका करेक्ट है। इमेज कैसी बन रही थी यहाँ पे हमारी, इमेज कैसी बन रही थी देखो वर्चुअल, कैसी बन रही थी वर्चुअल। वो तो magnification से भी पता चला और यहां से भी पता चल गया कि u और v दोनों का साइन क्या है अलग अलग, इसलिए इमेज कैसी बन रही है वर्चुअल बन रही है। क्लियर है? तो नोट कर लो सब लोग इसको। और बाकी के ये जो दो क्वेश्चन है आपको खुद से करके लाने हैं कि जब इमेज रियल बनेगी और थ्री टाइम्स बनेगी, या जब इमेज रियल और वन बाई थ्री टाइम्स बनेगी। क्लियर है सबको? तो यहां तक आप लोग नोट करिए। कल जो नेक्स्ट टॉपिक होगा हम लोगों का, वो हम अब lenses पे चलेंगे और लेंस पढ़ा जाएगा। इसमें कुछ भी डाउट है तो आप लोग कमेंट करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, जहां भी आप जिसको भी हेल्प मिले इससे उन लोगों के साथ शेयर करिए। Thank you.